नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul Yadav और आप देख रहे हैं voice of Divyang. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नई जानकारी है वो आप तक तुरंत पहुंचती रहे। दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही अहम मुद्दे पे बात करने वाला हूं। दिव्यांगजनों से जुड़ा हुआ ये बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है और ये कह लीजिए कि ये दिव्यांगजनों की बहुत बड़ी समस्या है। दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूँ दिव्यांगजनों की पेंशन को लेके। आज मैं इसी मुद्दे पे बात करने वाला हूँ। दोस्तों, जैसा कि दिव्यांगजनों की पेंशन अक्टूबर माह से आना शुरू हो गई है और प्रथम चरण में कुछ दिव्यांग भाई बहनों की पेंशन आई थी और द्वितीय चरण में नवंबर के पहले सप्ताह में कुछ दिव्यांगजनों की पेंशन आई थी। लेकिन दोस्तों, अभी भी 40 प्रतिशत से ज़्यादा दिव्यांग भाई बहनों की पेंशन नहीं आई है, जिससे वो काफ़ी परेशान हैं। और दोस्तों, विशेष सूत्रों द्वारा हमें ये पता चला था कि जो हमारी पेंशन है, जिन लोगों की पेंशन नहीं आई है, जितने भी हमारे दिव्यांग भाई बहन हैं जिनकी पेंशन नहीं आई है, वो दीपावली तक उनकी पेंशन आ जाएगी। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं हो सका और हमारे दिव्यांग भाई बहन बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि हमारी पेंशन शायद दीपावली से पहले आ जाए। लेकिन दोस्तों, अभी तक उन दिव्यांग भाई बहनों की पेंशन नहीं आई है जिनकी पेंशन अक्टूबर माह में नहीं आई थी। तो लगातार दिव्यांगजन इसको लेके परेशान हैं और बार बार दिव्यांगजन सशक्तिकरण कार्यालय का चक्कर लगा रहे हैं और वहां जाने के बाद जो अधिकारी हैं वो दिव्यांगजनों की सुनते नहीं हैं, वो आनाकानी करते हैं। वो कहते हैं कि पेंशन यहाँ से नहीं आती है, आप लखनऊ से संपर्क करिए, पेंशन लखनऊ से भेजी जाती है, आप लखनऊ से पता करिए। उनको तनिक भी संकोच नहीं होता है कि जो लोग चलने फिरने में असमर्थ हैं, जिनके पास दिक्कत है, जिनके पास दिव्यांगता है, किसी के पास आंखों की रोशनी नहीं है, किसी के पास पैरों में दिक्कत है, किसी के पास हाथों में दिक्कत है, जो लोग शारीरिक रूप से दिव्यांग हैं या कह लीजिए अक्षम हैं, वो लखनऊ कैसे जाएंगे? वो सीधे कह देते हैं कि यहाँ से कोई सुनवाई नहीं होगी, आप लखनऊ से संपर्क करिए, पेंशन वहाँ से आती है, हम यहाँ से कुछ नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं यही अनुरोध करना चाहूँगा दिव्यांगजन सशक्तिकरण कार्यालय से और जितने भी दिव्यांगजन सशक्तिकरण कार्यालय के जो अधिकारी हैं, मैं उन लोगों से यही अनुरोध करना चाहूँगा कि आपकी नियुक्ति, आपका जो पद मिला है दिव्यांगजनों की सेवा करने के लिए ही आपका पद दिया गया है और उनकी समस्याओं का समाधान करने के लिए ही दिव्यांगजन सशक्तिकरण कार्यालय का गठन किया गया है और उसकी स्थापना की गई है। आप लोग दिव्यांगजनों की सुनवाई करिए, उनकी जो भी समस्याएं हैं उसको गंभीरता से लेते हुए उनकी बातों को सुनिए और उनकी समस्या का समाधान करिए। अगर ये मेरी बात अधिकारी सुन रहे हैं तो मैं अपने इस चैनल के माध्यम से, voice of Divyang के माध्यम से अधिकारियों से अनुरोध करूंगा कि उनकी समस्याओं को सुना जाए और उनकी समस्याओं का समाधान किया जाए। जैसा कि दोस्तों, अभी मेरी भी पेंशन नहीं आई है, जबकि मेरी पिछली बार पेंशन आई थी और मेरे किसी भी डॉक्यूमेंट्स में कोई कमी नहीं है। मैंने अपना राशन कार्ड भी जुड़वा दिया है और जो ऑनलाइन केवाईसी कराने की प्रक्रिया थी उसको भी मैंने पूरा कर लिया है। कहीं से किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी पेंशन नहीं आ रही है। दोस्तों, बार बार दिव्यांगजनों को परेशान किया जाता है, जबकि पहले जो पेंशन आती थी वो दो चार पाँच दिनों में सभी दिव्यांगजनों की पेंशन आ जाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। दिव्यांगजनों की पूरी पूरी पेंशन भेजने में, सभी दिव्यांगजनों के खातों में पेंशन भेजने में एक से डेढ़ महीना लग जा रहा है, जिससे दिव्यांगजन काफ़ी परेशान हो रहे हैं। और जिनका, जैसा कि दोस्तों मैंने बता दिया, जिनका पूरी तरह से डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट है, उनकी किसी भी डॉक्यूमेंट्स में कोई कमी नहीं है, उन्होंने ऑनलाइन केवाईसी भी करवा रखी है और अपना राशन कार्ड भी जुड़वा रखा है, लेकिन तब भी उनकी पेंशन नहीं आ रही है। जबकि सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। जो भी उनके डॉक्यूमेंट्स में कमी है, उनको उनके मैसेज के द्वारा जो उनका मोबाइल नंबर ऐड है उस पर उनको सूचना दें कि आपके डॉक्यूमेंट्स में ये कमी है या आपके जो भी अकाउंट नंबर है उसमें कमी है, जो भी कमी है उसको मैसेज के द्वारा सूचना करके दे के उनको कहिए कि आप यहाँ पे आके इसको सुधरवा लीजिए। तो दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। बार बार दिव्यांगजनों को बगैर किसी सूचना के, बगैर किसी भी बताए उनकी पेंशन रोक दी जाती है और जिससे कि दिव्यांगजन काफ़ी परेशान होते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार लगातार जो सरकारी राज्य कर्मचारी हैं उनके दीपावली पे उनका बोनस, उनको बोनस दे रही है, उनके वेतन को बढ़ा रही है, लेकिन वहीं सरकार दिव्यांगजनों को के ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दे रही है कि दिव्यांगजन किस प्रकार से अपनी दीपावली मनाएंगे, इस त्यौहार पे दिव्यांगजन क्या करेंगे। जो उनकी पेंशन आती है उसको भी सरकार रोक रखी है। और जैसा कि मैं बता दिया कि अभी भी चालीस प्रतिशत से ज़्यादा दिव्यांगजनों की पेंशन उनके खाते में नहीं आई है, जबकि इस दीपावली पे दिव्यांगजनों को काफ़ी उम्मीद थी कि उनकी दीपावली से पहले पेंशन आ जाएगी, लेकिन जो दिव्यांगजनों की उम्मीद थी उस पर भी पानी फिर गया है और अभी तक दिव्यांगजनों की पेंशन नहीं आई है। तो सरकार अगर मेरी बात सुन रही है तो मैं यही चाहूँगा कि जल्द से जल्द जितने भी दिव्यांगजन बचे हुए हैं, जिन लोगों की पेंशन अक्टूबर माह की पेंशन उनके खातों में नहीं आई है, उसको भेजने का कार्य तुरंत किया जाए और दिव्यांगजनों को और परेशान ना किया जाए। जो लोग पहले से परेशान हैं उनको परेशान ना किया जाए। दिव्यांगजनों के ऊपर पूरा ध्यान दिया जाए, उनकी समस्याओं को सुना जाए और उसका समाधान किया जाए। तो दोस्तों, आज की ये बात कैसी लगी आपको, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर एक नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।